नमस्कार दोस्तों स्वागत था आप सभी का हमारी यूट्यूब चनल अब्जेक्टिव सेंटर पर इस वीडियो हम लोग देखेंगे यूपी-pcl-tg2-2 का यह पेपर है जो कि आपका 25 जनौरी जनौरी 2019 का पेपर है इसमें हम लोग देखेंगे सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर पर आप्जेक्टिव कोस्चन जो कि पृवयस यह क्या हुए है सारे कोस्चन हम लोग देखेंगे यह है मारा 25 जनौरी 2019 का पेपर मा कर लेते हैं पहला कोश्चन है निम्न माइक्रोसाफ्ट एक्सल फंक्शन का क्या मान होगा तो पाउर टू और टेन यह हो जाएगा हमारा एक हजार 24 के होगा दूसरा कोश्चन है निम्न लिखित में से एपल द्वारा कौन सा ग्राफिकल वेब ब्राउजर विक्सित किया गया है उसका नाम है सफारी तीसरा है निम्न में से किसे माइक्रोसाफ्ट वर्ड दस्तावेज खोलने के लिए परियोग नहीं किया जा सकता है तो जिसे हम लोग माइक्रोसाफ्ट वर्ड दस्तावेज खोलने के लिए परियोग नहीं कर सकते हैं वह रहता है कि केवल फाइल आइकन पर किलिक करके हम ल इंटरनेट को पैकेट स्विच भी कहा जाता है क्योंकि यह क्या करता है TCP IP कब प्रियोग करता है यह होता है हमारा secondary memory छठा कोशन है अगर आप एक Microsoft PowerPoint करें तो आपको क्या करना होगा अगर यह करना है तो हम लोग क्या करेंगे कि सलाइड उस समय प्रकट नहीं होगी जब आप प्रस्तुति करण दे रहे हैं यहां पर हमारे इमेल अप्लोडिंग चैट ब्राउजिंग यह हमाला जो आनलाइन कनवर्जन होता है और यह मैसेज के दुवारा जो होता है यह हमारा चैट होता है कि Microsoft Excel में बनाई गई फाइल को हम लोग क्या कहते हैं तो देखिए जो Microsoft Excel में फाइल बना जाती है उससे हम लोग बुक कहते हैं नौवा कोश्चन है Windows अप्लिकेशन के संबंध में OLE का पूर्ण रूप क्या है तो देखिए Windows अप्लिकेशन के संबंधर भे में ओ या ली के जो पूर्ण रूप होता है इसका फुलफार्म होता है अब्जेक्ट लिंकिंग एंड इम्बेडिंग तो इसके द्वारा अलग करें करके तो कामा कप्रियों करके हम लोग क्या कर सकते हैं अधिक एक ही बार मतलब पूर्ण मैसेज भेलना है तो सबको सेलेट कर लेंगे एक बीच-बीच में कामा देके उनके पास बहुत सारे में भेल सकते हैं कामा दे देखें गयारे नामर सब्सक्राइब तो इसका जो एस याई याई कोड होगा यह 01001110 होगा क्या रहता है कि इसमें हम लोग यह पहला अंसर करेक्ट हो जाएगा बारे नमर कोश्चन है निमनों से कौन सा प्रस्टूती करांट साप्ट वियर नहीं है देखें जो माइक्रोसाफ्ट एक्सस होता ह यहां परेन पहले नहीं रहता है तो यहां पें हर यहां पहला प्रस्टूती करांट साप्ट वियर नहीं है कि तेरे नमर कोश्चन है करेक्टरिस्टिक आफिक कंप्यूटर यह कहलाता है चौदे नामर कोशन है दिये गया Microsoft Excel function को वरकसीट के सल में प्रिष्ट किया जाए तो निम्न बेकलपों में से कौन सी संख्या प्रदर्सित होगी तो यह जो संख्या प्रदर्सित होगी हमारा वन प्रदर्सित होगा पंद्रे नामर कोशन है प्रारम्भ में Slides Ign equipment के लिए ब्यक्त को कौन से function की दबाना चाहिए और वारतमान सलाइट सेु सलाइट सो के लिए आरम करने के लिए कौन सा shift की या functional की दबाना चाहिए देखे अगर प्रारम से सलाइटcent सोरुं करने के लिए व्यक्तिकFrame करना चाहिए जो फंक्षनल की 5 होता है उसे दबाना चाहिए और अगर वर्तमान सलाइट से सलाइट सो से आरम करने के लिए अगर करना है तो ब्यक्ति को गया करना चाहिए सिर्ट पलस एफफाइब को दबाना चाहिए सोले नमर कोश्चन है निमने में से डेटा प्रस्तुति करन में कौन सी तक्निकी कम से कम वरणों की संख्या को बिसे सुरूप से प्रस्तुत करती है तो डेटा प्रस्तुति करन में जो तक्निकी कम से कम वरणों की संख्या को प्रदर्सित करती है बिसे सुरूप से तो वह रह डेटा डालता है देखे जो ओयली के संब्ध में जो हमारे लिंकिंग होता है यह दो वस्तों के बीच कनेक्शन अस्थाप्टिन करता है और जो एमबेडिंग होता है यह अप्लिकेशन में डेटा को डालता है अधार नाबर कोश्चन है विच आपदा फालूइंग नेटवर्क है टोपोलाजी प्रोवाइड ए सेंट्रल हब और कंप्यूटर विच दरेश्ट आपदा केंप्यूटर और डिरेक्टली कनेक्टेड यह होता है आपका इस्टार में 19 नंबर कोश्चन है जब विंडूज अप्लिकेशन को निवनिकरित किया जाता है तो यह विंडूज आप्रेटिंग सिस्टम के डड़ ड़ पर एक छोटे आइकन के रूप में प्रकट होता है कि किस पर प्रकट होता है हमारा टास्क बार पर प्रकट होता है इस नम्र कोश्चन है विच अबता फालूंग इस नाट यह वैलिट फंक्षन इन माइक्रोसाफ्ट एक्सल में कौन सा फंक्षन वैलिट नहीं है तो यह होता है मिनिमम कौन से कतान गलत हैं तो देखिये मुख मैमोरी के तुलना में जो गवण मैमोरी की सीमिद भंडार चमता होती है यह जिक्छा मैमि लिए गलत है ट्रयमस राम से धीमा होता है तो द्रयम और ये स्रैम से त्धीमा होता है यह बिल्गुल यह यहां पर केवल पहला कतान कथान गलत है बाकि दूसरा सही है कि Microsoft Word 2016 दस्तवेज में एक तारीका में अधिक्तम कितने कालम हो सकते हैं तो देखिए जो Microsoft 2016 के दस्तवेज रहता है उसमें जो अधिक्तम कालम की संख्या हो सकती है शिष्टी थिरी म मुझाने क्थन गलत है तो देखिए आपको इमेल पढ़्णा या भीजना समांप्थ करने के बाद logout या signout AC क्लिक करना चाहिए यह बिल्कुल सही है कि आपको email पढ़ना या भीजना समांप्थ करने के बाद हमें do पर क्लिक जरूर करना चाहिए email के संबאंध में यह बिल्कुल गलत है यानि यहां पर दूसरा अंसर केवल गलत है बागी पहला सही है 24 नमबर कोशन है Microsoft Excel 2016 आपके फाइल के साथ डिफाल्ट रूप से कौन से extension लगाकर आपको सहिस्ता है तो उसको जो सहिस्ता है डिफाल्ट रूप में परियोकुर्ट तो वह डार्ट एक्सल एस एक्स एक्सल एस एक्सल एक्सल के रूप में सहिस्ता है extension को 25 नमबर कोशन है तो प्रकार के सिस्टम में एक जटिल साप्टिवेयर है जो साप्टिवेयर संसाधनों और कॉंप्यूटर पढली की कारयात्मक्त की विवस्था करने के लिए जिम्मिदार होता है 26 प्राप्त करता के छोर पर इंप्रेप्तेटीड डेटा का त्व्ष जुरी है ताकि कुछक करता ुससे आसानी से पढ़ सके तो होते हैं हम जो जुरी होता है 27 ऊश्चन है कि कौण सनक गलत है आपको बताना है कि मैक्रोसाफट वार्ट में प्वांट संवाथ बाक्स खुलने के लिए कि कीबोर्ड चाट कर्ट चाहिए ये गलत है मैक्रोसाफ्ट वोड़ दस्तावेज में पैरेग्स मतलित करने के लिए कीबोर्ड कन्टोल प्लस यूज करते यह भी गलत है यानि कि ना तो नहीं दूसरा सही यानि कि दोनों गलत हैं स्वारी स्वारी यहां पर कहा रहा है कि कौन से गलत हैं तो यहां पर दो कि दोनों सही है ना तो पहला गलत और ना ही दूसरा गलत है यानि कि दोनों हमारे क्या है सही है तो यहां पर हमारा तीसरा अंसर करेक्ट होगा ना तो फ़र्ष्ट गलत है और ना ही सेकेंड गलत है यानिकी दोनों सही है अठाइस नमबर कोशन है किस पीड़ी के कंप्यूटर माइक्रो प्रोसेसर तकनीकी का परियोग करके विक्सित किया गया था तो देखें जो हमारा चौथी पीड़ी का कंप्यूटर था माइक्रो प्रोसेसर का तकनीकी का परियोग करके विक्सित किया गया था 29 नमबर कोशन है दी गई संख्या के लिए निम नमसे कौन से अंक पढ़ाली अपने प्रस्तिती करान के लिए अंकों की सबसे कम संख्या का परियोग करेगी तो यह 29 नमबर उदारान चौदे उदारान चौदे पता नहीं कहा गया तो यह होता है हमारा हेक्साडेसिमल अगा तुस नमबर कोश्चन है जब आप बिंडोज में फाइल या डारेक्टरी आइकन का चेंड करते हैं और सिप्ट तथा डिलेट कुझियों को एक साथ दबाते हैं तो क्या होगा तो होता क्या है इसके एक साथ दबाने पर कि कि आप फाइल या डारेक्टरी को अस्थाय रूप से हटाना चाहते हैं या नहीं इस बात की पुष्टी करने के लिए एक समवात बाक्स प्रकट होगा कि माइक्रोसाफ्ट एक्सल में डेटा को किसमें प्रविष्ट किया जाता है जो पंक्ति और कालम के ग्रीट को निर्मित करता है तो हमारा रहता है सेल्स माइक्रोसाफ्ट एक्सल में डेटा सेल्स में प्रविष्ट किया जाता है जो पंक्ति और कालम में ग्रीट को निर्म सब्सक्राइब प्रोग्राम देट इज रेनिंग थार्टी थ्री नम्र कोश्चन है दिये गभी कल्पों में से कौन सा विसम है देखें ट्रेक बाल मौस और कीबोर्ड यह हमारा क्या है कि हाड़ वेयर है एंटी वायरेस क्या है यह हमारा सब्सक्राइब है एक परकार का समझ सब्सक्राइब मैक्रों सब्सक्राइब फालें आप्शन रिटर्न दा लागर्थम आफे नंबर टू दा बेश्योर स्पेसिफाइब यह रहता है अमरा लॉग थार्टिफाइब नंबर कोशन है कलेक्सन आप कौन से एक्ट्व से एदर फ्राम लेफ्ट तू राट और फ्राम टू बाटम और बोथ इच काल्ड यह हमारा कहलाता है से रेंज कहलाता है थार्टिफिक्स नंबर कोशन इनिम से कौन से कथन गलत है तो कौन से कथन गलत है आपको बताना है तो पहला है कि सीडी और एक पुनर लेखन डिस्क जो पहले से रिकार्ड की डेटा को मिटाने और नए डेटा को लिखने इस प्रकार लिखने की अनुमति देता है तो यह दूसरा करें CD RW में RW अच्छन को एंदे Read and Write है यह भी हमारा गलत है यानि कि फाइस्ट आट सिकर्ड दोनों क्या है गलत है इस समय होता है थी था आपटाऄ है कि मैक्रो साट पाराइट में से प्रकट नहीं होता है तो हमारा नाई-स इसे अलर्द के लिए लेजर लाइट वीम का सबसे पहलब ब्राउजर का नाम क्या था और इसे किसे दुआरा आ undergraduate देखे यो दुनिया का सबसे पहला वेब ब्राउजर था इसका नाम था वर्ल्ड वाडवेट यानि की www था और इसे जो विक्सित किया था वैं टिम वर्शनली ने विक्सित किया था कि तारिस नमर कोश्चन है यह बतायागा कि निमने कथम सही है या गलत अप्सन है इंटरनेट ट्रैफिक को वेवस्थात करने में राउटर मुख्य भूम करने भाते हैं यह बिल्कुल सही है दूसरे कि रिपीटर से डेटा सिगनल को बढ़ाते हैं और लंबी रेंज के संचार की तरह उन्हें कमचर होने से रोखते हैं यह भी सही है यानि कि पहला और दूसर वाली में फाल डाट टेक्स्टी और फाल डाट टेस्टी को एक फाल माना जाएगा यह भी सही है यानि कि हमारा दोनों सही है लिनक्स और विंडोज में देख लीजिए यह है फुटिटी नामर कोश्चन है इसे आप प्रोग्राम एंड डाटा इंटरनेटेड वारेश्ट टास्क और एक कंप्यूटर सिस्टम इस नोन है तो हमारा कहलाता है साफ्टवेयर कहलाता है वारी स्टास्क है टोटीफोर नामर कोश्चन नंने लिखे तो Microsoft Excel फंक्सन कमान क्या होगा इसको फंक्सन कमान हो हमारा 10 होगा कि फोटीफाइब नंबर है या बताएगे निमने कथान सही है या गलत तो गूगल एक वेब सर्च एंजिन है और इसे माइक्रोशाफ द्वारा चला जाता है यह बिल्कुल सही लेकिन माइक्रोशाफ नहीं से गूगल द्वारा चला जाता है यह हमारा गलत हो जाएगा कि दूसरा है कि विंगे एक विप सर्च इंजिन ने जिसका माली गूगल है गलत और Microsoft दौारे चलाएं गलत है विंग जिसका माली Google है Microsoft दौरे चलाएं Microsoft दौरे नहीं चलाए जाता है यहां प्यल्वार गलत हो दोनों का थान गलत हैं यानि क्लानी कि आपसा नंबर एस हो दाइंगा यहाँ पर माइक्रोसाफ्ट वर्ड में रंग फांट साली और आकार जैसे प्रारूम को पार्थ में कई जगह लागू करने के लिए नियुक्त किसका प्रयोग किया जाता है यह हमारा रहता है फार्मिट पेंटर यहां पहला पहला अंसर करेक्ट हो जाएगा फार्मिट पेंटर जिसे कंप्यूटर से दूसरे डिट में डेटा अंत्रित करने के लिए प्रयोग किया जाता है तो हमारे रहता है पेंट राइव पच्यास नमबर कोश्चन है कि माइक्रो साफ्ट वर्ड दस्तावेज के पैरग्राफ में कहीं भी एक साथ तीन बार किलिक करें और संपूर्ण का चैन होगा तो यह क्या होगा तो हमारा पैराग्राफ होगा हमारे दूसरा अंसर क्रिट हो जाएगा दोस्तों यहां पर हमारे 50 कोशन खदम होता है कंप्यूटर का जो की यूपी फीसल का यह होगा कोशन था 25 जनौर 2019 का तो और वीडियो अगर आप लोग चाहते हैं तो ह आप लोग सब्सक्राइब कर लेजिए ऐसे वीडियो देखने के लिए और जिन लोगों ने इस वीडियो को सेर नहीं किया वो लोग अपने दोस्तों के साथ वीडियो को सेर कर दें और स्वाम को डेली साथ बज़े अपना लाइव कुलास चलता है यूपी फीसील का टेक्न